नमस्कार मित्रों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप pradhan mantri samman nidhi yojana के तहत बारह हजार रुपयों का लाभ कैसे अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे सरकार द्वारा एक योजना चलाई जा रही है काफ़ी पहले से, जिस योजना का नाम है pradhan mantri samman nidhi yojana. पहले इस योजना के तहत यहाँ पे छः हजार रुपये जो है साल में दिए जा रहे थे सरकार द्वारा, लेकिन दोस्तों अभी कुछ हफ्तों पहले हमारे प्रधानमंत्री द्वारा ये सूचित किया गया है कि उस छः हजार रुपये को बढ़ा के बारह हजार रुपये कर दिया जाए। और दोस्तों अगर आप एक किसान हैं या फिर आपके पास खेत है, आप कहीं पे खेती करवाते हैं, तो अगर आपके पास पाँच एकड़ से कम ज़मीन है, मतलब कि पाँच एकड़ से कम खेत है, तो आप सरकार से इस सम्मान निधि योजना के तहत बारह हज़ार रुपये का लाभ ले सकते हैं। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा इस योजना का लाभ लेने के लिए, सबसे पहले आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, आपके पास जो ज़मीन है उस ज़मीन के कागजात होने चाहिए और तीसरे नंबर पे आपका बैंक अकाउंट होना चाहिए। ये तीनों चीज़ अगर आपके पास है तो आप किसी भी नज़दीकी वसुधा केंद्र या फिर अपने ब्लॉक या फिर किसी भी डिजिटल इंडिया जहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म भरा जाता है वहाँ पे जाके आप pradhan mantri samman nidhi yojana का फॉर्म में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से करना चाहते हैं तो काफ़ी आसान प्रोसेस है, वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे मैं सबसे पहले अपना मोबाइल फ़ोन ले लेता हूँ और यहाँ पे अभी स्क्रीन पे आप मेरे मोबाइल फ़ोन को देखेंगे। अब दोस्तों ये प्रोसेस जो है काफ़ी आसानी से आप कर सकते हैं अगर आपके आसपास कोई वसुधा केंद्र नहीं है तो। तो यहाँ पे आप वीडियो जो देख रहे हैं उस वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि जो भी अपडेट हम लेके आए वो आप तक पहुंच पाए। और दोस्तों आपका कोई कमेंट हो तो कमेंट करके भी बताइएगा। अब दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि आप मोबाइल से इस योजना के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक Download App Link मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो तीसरे नंबर पेज से आप नीचे से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा तो ये एप्लीकेशन इस तरीके से खुलेगी जिसका नाम है pradhan mantri kisan samman nidhi yojana. इस एप्लीकेशन को ओपन होने दीजिए। यहाँ पे जैसे ओपन हो गई तो यहाँ पे नया किसान रजिस्ट्रेशन शुरू करें, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे कि pm kisan yojana मुख्य पेज, इस पे आपको जाना है। उसके बाद आपको मुख्य पेज पेज मिलेगा, उसके बाद आपको मिलेगा नया पंजीकरण करें, नया पंजीकरण करें। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे kisan samman nidhi yojana में नाम सर्च करें। अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो नाम सर्च कर सकते हैं। नया किसान रजिस्ट्रेशन कैसे करें, यहाँ पे दोस्तों नया किसान रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके सामने ये फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पे आपको आधार नंबर डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, स्टेट सेलेक्ट करना है जो भी आपका स्टेट हो। उसके बाद आपको ये कोड डालना है जो नीचे में लिखा हुआ है, ये कोड डाल के सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे यहाँ पे ओटीपी पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे आपके सामने पूरा का पूरा kisan samman nidhi yojana का फॉर्म आ जाएगा। इस फॉर्म को आप आसानी से भर सकते हैं अपने डिटेल के साथ और यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं और इस योजना का लाभ आपको आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई हो, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।